Good morning student, welcome to my channel Solan Education Patna. आज आपको लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट नोटिस है जो आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड है। आपका एग्ज़ाम का जो टाइम टेबल है वो आ चुका है, ठीक है। कब कौन सा पेपर का एग्ज़ाम होगा उसको उसका नोटिस आ गया है, ठीक है। तो देखते हैं जो पहले था कि डेट कब से स्टार्ट होना है उसका नोटिस हमने अपलोड किया था। आज के नोटिस में बताएंगे कि कौन सा सेमेस्टर का एग्ज़ाम कौन से डेट को होगा, क्या उसका टाइमिंग होगा, फर्स्ट सिटिंग में होगा या सेकंड सिटिंग में होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो दिया है, यहाँ पे डेट दिया हुआ है, यहाँ पे डेट दिया हुआ है, उसके बाद सब्जेक्ट कोड है और सब्जेक्ट कोड है, उसके बाद फर्स्ट सिटिंग पेपर है और दूसरा सेकंड सिटिंग पेपर है, ठीक है। फर्स्ट फर्स्ट सिटिंग और सेकंड सिटिंग। फर्स्ट सिटिंग जो होता है वो नाइन थर्टी ए एम से ट्वेल्व थर्टी पी एम या वन थर्टी पी एम होता है, ठीक है। उसके बाद जो हमारा सेकंड सिटिंग एग्ज़ाम होता है वो दो बजे से पाँच बजे या छः बजे तक होता है अकॉर्डिंग टू पेपर। अगर वो पेपर ज़्यादा टाइम का है या जैसे ड्राइंग का कुछ पेपर है तो उस कंडीशन में छः घंटे तक का भी होता है। तो आप ये दो सिटिंग में होता है, यह ध्यान रख लेंगे कि फर्स्ट सिटिंग भी होता है, सेकंड सिटिंग भी होता है। एक नौ तीस से बारह तीस और एक दो से पाँच के बीच में होता है, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। देखिए अगर फर्स्ट सेमेस्टर होगा तो ग्रुप ए और ग्रुप बी होगा, ठीक है। आपके सिलेबस में आपने देखा होगा, आपके सिलेबस में यहाँ पे आपको जो जो है आपको सब्जेक्ट यहाँ पे नहीं मिलेगा। तो देखिए फर्स्ट ईयर का मिल जाएगा। देखिए फर्स्ट ईयर में पाँच चार दो हज़ार तीन को, ठीक है, पाँच चार दो हज़ार तीन को ग्रुप ए है, सेमेस्टर वन है, न्यू सिलेबस है, उनका एग्ज़ाम मैथमेटिक्स वन होगा और ग्रुप टू का मैथमेटिक्स टू होगा, ठीक है। ग्रुप टू का मैथमेटिक्स टू होगा और ग्रुप वन का क्या होगा, मैथमेटिक्स वन होगा। मैथमेटिक्स वन फर्स्ट सिटिंग में होगा और सेकंड सिटिंग में क्या होगा, मैथमेटिक्स टू होगा, ठीक है। उसके बाद फर्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम कब होगा? अब फर्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम पाँच के बाद डायरेक्टली जो एग्ज़ाम होगा यहाँ आठ तारीख को होगा, ठीक है। देखिए आठ को, उसके बीच में आपका थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर का एग्ज़ाम होगा। उसके बाद आठ तारीख को होगा, उसमें है ग्रुप वन का सिलेबस है, ग्रुप सिलेबस न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग फिजिक्स वन का होगा फर्स्ट सेटिंग में, फिजिक्स टू का होगा सेकंड सेटिंग में, किसका, ग्रुप टू का, ग्रुप वन का फर्स्ट सेटिंग में, ग्रुप टू का सेकंड सेटिंग में। मतलब पाँच तारीख एक तो एग्ज़ाम हुआ पाँच तारीख को और दूसरा आठ उसके बाद उसके बाद देखिए यहाँ पे ग्यारह तारीख को होने वाला एग्ज़ाम फर्स्ट ग्रुप वन के लिए जो है केमिस्ट्री, अप्लाइड केमिस्ट्री और ग्रुप टू के लिए आईटी और IT to introduction to IT system होगा ग्रुप टू ग्रुप टू के लिए। कितना? ग्यारह तारीख को। उसके बाद आपको तेरह तारीख को, तेरह तारीख को फिर है न्यूज़ फर्स्ट ग्रुप के लिए कम्युनिकेशन स्किल होगा और सेकेंड ग्रुप के लिए fundamental of electrical and electronics होगा। ग्रुप किसके लिए? टू के लिए। उसके बाद सत्रह तारीख को ग्रुप वन के लिए इंजीनियरिंग ग्राफिक्स होगा और ग्रुप टू के लिए इंजीनियरिंग मैकेनिक्स होगा। ठीक है, कितना तारीख को? सत्रह तारीख को। और जो है लास्ट एग्ज़ाम है, लास्ट एग्ज़ाम है फ़र्स्ट ईयर के लिए, ठीक है, फ़र्स्ट ईयर के लिए जो है हमारा लास्ट एग्ज़ाम है सत्रह तारीख को और सत्रह तारीख को ग्रुप वन के लिए इंजीनियरिंग ग्राफिक्स और इंजीनियरिंग मैकेनिक्स। ठीक है, तो आपको जो एग्ज़ाम होने वाला है एक तो सत्रह तारीख को, फिर है तेरह तारीख को, तेरह के बाद ग्यारह और पाँच तारीख को। ठीक है, तो आपका एग्ज़ाम है पाँच, आठ, ग्यारह, तेरह और सत्रह। ठीक है, आपका जो एग्ज़ाम डेट है वो एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच पेपर हैं। पाँच पेपर में आपका पहला एग्ज़ाम पाँच तारीख को, उसके बाद दूसरा आठ तारीख को, फिर ग्यारह तारीख को, फिर तेरह तारीख को और सत्रह तारीख को। सबसे अच्छा बात है कि तेरह और सत्रह में चार दिन का गैप है और इंजीनियरिंग ग्राफिक्स और मैकेनिक्स के लिए आपको बहुत अच्छा समय मिल जाएगा। ठीक है, उसी तरह से इसमें तीन दिन का गैप है तो आपको दो थोड़ा और इसमें भी तीन दिन का गैप है, आपको जो है दो मात्र एक दिन का गैप है ग्यारह और तेरह के बीच में। ठीक है, तो आप इस पेपर को थोड़ा अभी से ही पढ़िएगा। ठीक है, तो और ये आपको हम पीडीएफ भी शेयर कर देंगे लिंक में। ठीक है, और बाकी जो है थर्ड सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर का जो है फिफ्थ सेमेस्टर का भी दिया हुआ है, थर्ड सेमेस्टर का दिया हुआ है। इसमें सब्जेक्ट का नाम नहीं दे करके क्या है इसका कोड दिया जाता है, क्योंकि उतना पेपर लिखना संभव नहीं होता है, इसीलिए। ठीक है, तो आप एग्ज़ाम का टाइम टेबल आ गया तो तैयारी बहुत अच्छे से कीजिए। ठीक है, धन्यवाद।